हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? गाइस मैं सैफ खान रजिस्टर्ड pharmacist फिर से हाजिर हूं आपकी सेवा में। गाइस हमारे काफ़ी सारे व्यूअर्स हमें कमांड कर रहे हैं, व्हाट्सएप पर मैसेज कर रहे हैं, उनके स्टेटस में जो है इस तरह की एरर देख देखने को मिल रही है। तो अगर आप pharmacist हैं, आपने registration अपना कर लिया है और अब आपके जो है registration के स्टेटस में इस तरह का एरर आ रहा है जिसमें लिखा है please click on the link to view download the new format for the affidavit as your application will be accepted only after the some submit affidavit in the new format। अगर इस तरह की आपके जो है स्टेटस में दिक्कत आ रही है तो इससे कैसे निपटा जाएगा, ये कैसे दूर होगी और ये क्यों आ रही है, सारी जानकारी हम आपको देंगे। अगर आप pharmacist हैं तो आपके लिए काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो है, आप इस वीडियो का अंत तक ज़रूर देखिए और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिए। तो दोस्तों हमारे बहुत सारे ऐसे व्यूवर्स हैं जिसने डी फार्मा या बी फार्मा कंप्लीट कर लिया है और कंप्लीट करने के बाद अब फार्मेसी काउंसिलिंग ऑफ इंडिया में registration certificate के लिए अप्लाई कर दिया है, लेकिन अब जो है अप्लाई होने के बाद वो अपना स्टेटस चेक कर रहे हैं तो इस तरह की एरर आ रही है। तो दोस्तों पहले हम आपको बता देते हैं कि ये एरर क्या है, क्यों आ रही है। तो दोस्तों इसमें साफ-साफ लिखा है कि आपने जो Affidavit अपलोड किया है, जो कि Affidavit कचहरी से बनता है, जैसे आप जानते हैं कि जब आपने registration किया होगा फार्मेसी में, चाहे डी फार्मा किया हो या बी फार्मा, उसके बाद इस तरह का Affidavit आपने जो है registration के समय अपलोड किया होगा, तो इसमें कोई ना कोई कमी होगी, इसके अंदर कोई ना कोई कमी होगी, तभी जो है आपका ये दिक्कत आ रही है। या तो इसमें जो है आपकी जो है आपने इसमें लिखा हुआ है फॉर्मेट में कोई दिक्कत है, या कोई सिग्नेचर में दिक्कत है, या आपने जो है कोई लाइन ऐसी है जो इसमें छोड़ दी है, किसी ना किसी कमी की वजह से Affidavit के ये दिक्कत आ रही है। तो जब आप अपना स्टेटस खोलेंगे तो इस तरह से लिख के आएगा जिसमें आप पढ़ सकते हैं, साफ-साफ लिखा है please click on the new format for the affidavit as your application will be only after the submit your affidavit in new format. तो ये कह रहा है कि आप जो है अब नया फॉर्मेट, नए फॉर्मेट से अपना Affidavit बनवाइए। तो क्या फॉर्मेट है, फॉर्मेट जानने के लिए आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से ये खुल के आ जाएगी फाइल। इसी तरह का आपको बनवाना है कचहरी से। इसमें पांच लाइनें दी हुई हैं, ये पांचों लाइनें आपको पूरी जो है Affidavit में फिल फुल करानी है। और इसके बाद आपको क्या करना है कि जैसे आप यहाँ देख सकते हैं स्टेटस लिख के आ रहा है, तो यहाँ पे कुछ दिनों बाद इस तरीके से लिख के आ जाएगा, क्वायरी आ जाएगी, मतलब इस तरह से ऑप्शन लिख के आ जाएगा कि आपको यहाँ पे अपलोड करना है। तो आपको इस फॉर्मेट में बनवाने के बाद और यहाँ पे आनकर इसको अपलोड कर देना है। जब आप अपलोड करेंगे तो आपकी ये दिक्कत हट जाएगी, दो से चार दिन में आपकी जो है ये प्रॉब्लम हट जाएगी। तो दोस्तों आपके पूरी बात समझ में आ गई। अगर आपके अब भी कुछ समझ में नहीं आया हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर।